Hello friends, how are you all? I hope you all are very well और आपकी स्टडी अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आप सबको पता है, फॉर्म आ गए हैं और बहुत कम टाइम बचा है एंट्रेंस में दोस्तों। और जो ये पार्ट हमने शुरू किया है सीरीज़ का, उसका ये तीसरा पार्ट है और इसे हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से समझ के पढ़ेंगे। चूँकि ये 10 से 15 हर साल पूछे गए हैं बी एच यू के बी ए LLB हो 5 साल वाला या फिर LLB 3 इयर्स हो, तो आप जाके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी देख सकते हैं। मेरे इस चैनल पे बी ए LLB और B H U B A, B H U L L B 3 year और 5 ईयर दोनों के प्लेलिस्ट हैं, आप जाके पूरी सीरीज़ देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी मैंने सॉल्व कराए हैं 2019 तक, 5 ईयर के और LLB के 18 तक। तो आप उसे देखेंगे तो आपको खुद अंदाज़ा लगेगा कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। इसमें जो पहला आज का हमारा <clears throat> legal maxim and phrase का पहला जो है वो है एड ऑडी अल्टेराम पार्टेम। इसका मतलब होता है to hear the other side. मतलब कोर्ट में अगर किसी एक पक्ष की सुनवाई चल रही है तो कोर्ट ये इंक्वायरी करती है और कहती है कि हमें दूसरे पक्ष को भी सुनना है, दूसरे पक्ष को भी सुना जाए। तो इसके लिए ये वर्ड यूज होता है ऑडी अल्टेराम पार्टेम। आपको ये याद रखना चाहिए, दूसरे पक्ष को भी सुनो, इसका ये मतलब होता है। अल्टेराम मतलब दूसरा। ये सारे लैटिन वर्ड होते हैं, मैंने बताया है पहले भी। और ये लैटिन वर्ड्स को चूँकि लॉ जो था वो लैटिन का ही then था, तो इसलिए ये लैटिन वर्ड्स आज भी यूज में हैं। अगला जो वर्ड है वो है lex est norma recti, law is the rule of right. इसका इंग्लिश मीनिंग होता है। दोस्तों एक चीज़ और मैं क्लियर करना चाहता हूँ, मैंने मैक्सिमम के हिंदी मीनिंग लिख दिए हैं, बहुत मेहनत करके, बहुत ढूंढ के। ये कहीं हिंदी मीनिंग जनरली मिलती नहीं है और ये सब एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपको इसका मीनिंग समझना होगा और साथ ही साथ समझने के बाद जो एग्जाम में ऑप्शन रहेंगे उसमें टिक करना होगा, गोला करना होगा। ये आपको मार्क करने के लिए याद रखना है। इसकी मीनिंग समझ जाइए, आप हिंदी इंग्लिश किसी में समझेंगे आपको बहुत काम आएगा। लेक्स एस्ट नॉर्मा रेक्टी का मतलब होता है law is the rule of right. विधि जो है, विधि वो किसका, सही का कानून है। ये आपको ध्यान रखना चाहिए। आप पेन कॉपी लेके बैठे हैं उस पर आप नोट कर लें। विधि जो है वो सही का कानून है, law is the rule of right. तीसरा जो है लिस पेंडेंस। लिस पेंडेंस का क्या मतलब होगा? Case is pending in the rule of law. मतलब आप किसी कोर्ट में जाते हैं और पहले से ही वहाँ कोई मुकदमा पेंडे-, पेंडेंट है और आप कहते हैं कि हमें ये मुकदमा करना है, हमें इस पर फिर से विचार चाहिए, तो कोर्ट वहाँ जारी करती है कि मुकदमा पहले से ही लंबित है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। क्या होगा इसका मतलब? Case is pending in the rule of law, case is pending before the court. ये पूछा गया है बी एच यू के LLB 3 ईयर प्रोग्राम में, तो आपको याद रखना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और इसमें मैंने 5 क्वेश्चन ऐसे, अ, रखे हुए हैं जो कि पूछे गए हैं, तो आपको ये ध्यान देना चाहिए।
अगला जो वर्ड है लिटरा लेजिस। लिटरा लेजिस को एकदम बेसिकली रूट लेवल पे समझते हैं, लेटर ऑफ लेजिस्लेशन। मान लीजिए हमारी विधायिका जो है, जिसे पार्लियामेंट कहते हैं, उसने कोई एक्ट पास किया है और वो जो है पूरे देश में लागू होता है, आपको ये पता है। और उसके लागू होने के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ क्या है, क्योंकि वो पास कर दिया गया है, इसलिए जो लॉ ऑफ द लैंड है हमारे लिए वो लॉ हो गया। तो लिटरा लेजिस का मतलब होता है लेजिस्लेशन और लेटर, लेटर ऑफ लेजिस्लेशन मतलब उसके द्वारा ये पास किया जा चुका है, उसके द्वारा ये विधिवत प्रोसेस्ड है, इसलिए इस वर्ड का यूज होता है लिटरा लेजिस का, लेटर ऑफ लेजिस्लेशन। इसकी इंपॉर्टेंस आप इससे समझते हैं कि तो हर साल 10 से 15 पूछे गए हैं और 15 अगर पूछ दिएगा तो 45 मार्क्स ऐसे ही आपके आ जाएंगे, 10 पूछे गए तो 30 मार्क्स। तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको पूरा देखना है वीडियो को और लास्ट तक देखेंगे। आपके लिए कुछ स्पेशल वर्ड भी हैं और स्पेशल मीनिंग भी है जो कि समझने वाली हैं। अगला जो वर्ड है सुओ मोटो, ये बहुत बार यूज होता है, आप डेली वर्ड में इसे देखते होंगे। कोर्ट ज़बरदस्ती एक्शन लेती है। सुओ मोटो का मीनिंग होता है इन इटसेल्फ, खुद से, अपनी मर्जी से। जब कोर्ट को लगता है कि हमें अपने आप से कुछ एक्शन लेना चाहिए, जैसे कि मॉब लिंचिंग हो रहा था काफ़ी दिनों से, तो मॉब लिंचिंग के केस में कोर्ट को लेना चाहिए था और उन्होंने लिया भी कुछ प्ली दायर करने के बाद। तो इस केस में अपनी मर्जी से जब कोई एक्शन लिया जाता है तो उसको होता है सुओ मोटो। सुओ का मीनिंग होता है खुद से और मोटो मतलब मोशन। खुद से जब मोशन में आ जाए आदमी तो इसके लिए वर्ड होता है सुओ मोटो। अगला जो वर्ड है इन एसे। इन इससे का मतलब होगा इन एग्जिस्टेंस। इसकी मीनिंग समझते हैं रियल में। जैसे कि कोई चीज़ होता है एग्जिस्टेंस, जैसे आपके पास एक बुक हो, पेन हो, कुछ भी हो, पेड़ हो, पौधे हो, वो सारे का एक एग्जिस्टेंस है, उनकी एक एग्जिस्टेंस है, उनकी स्थिति है, विद्यमान है वो, इसलिए ये वर्ड यूज किया जाता है इन इससे। आपको इसका मीनिंग करेक्टली पता होना चाहिए। अगर आप मेरे बताए हुए डिस्कशन को अपने दिमाग में हिंट करते हैं और इस चीज़ को देखते हैं, रिवीजन करते हैं, तो आपको ये पक्का याद हो जाएगा। इन इससे स्थिति में विद्यमान। अगला जो वर्ड है 7 नंबर, इसको समझते हैं। बहुत ही अच्छा ये वर्ड है और बहुत ही ज़्यादा पूछा गया है। यहाँ दो मीनिंग मैंने दिखे हैं, 7 और 8, आप देख सकते हैं। डैमनम साइन इंजूरिया और इंजूरिया विदाउट डैमनम। तो इस फैक्ट को समझते हैं पहले। डैमनम साइन इंजूरिया, इसका मतलब होता है डैमेज विदाउट लीगल इंजरी। जैसे कि आप कहीं गए और आपने कहीं कार पार्क कर दिया, ठीक है, तो वहाँ पे आपको चालान हो गया पाँच सौ रुपये का मान लो, ठीक है, अभी के टाइम में पाँच सौ रुपये के चालान आपने भर दिए, तो आपको डैमेज तो हुआ लेकिन आपको कोई लीगल इंजरी नहीं हुई, आपको कोर्ट कचहरी ये सब नहीं जाना पड़ेगा। तो ये जो है damage without legal injury, sine जहाँ भी वर्ड आएगा इसका मतलब होता है विदाउट, ये लैटिन वर्ड में इसका मीनिंग होता है। इंजूरिया मतलब इंजरी और डैमनम मतलब डैमेज, ठीक है। अगला जो वर्ड हमने यहाँ लिखा था उसमें साइन मैंने लिखा है, यहाँ इंजूरिया विदाउट आप काट देंगे, अपने कॉपी में नोट कर लें इसे, और इस जगह पे लिखेंगे आप injuria without, injuria sine damnum, ठीक है, इस जगह पे लिखेंगे साइन। तो इसका क्या मीनिंग होगा, legal injury without actual damage.
मतलब इसमें लीगल इंजरी तो होगी आपकी, बट आपको जो है एक्चुअल डैमेज कुछ नहीं हुआ। जैसे कि अगर आपके घर को कोई कूद गया, आपके बाउंड्री को कूद के आपके सामने वो खड़ा हो जाता है, तो आपको एक्चुअल डैमेज तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन आपका जो प्रीमिसेज है, आपका जो बाउंड्री है, उसमें आपका राइट होता है, उसको उसने ट्रेसपास किया है, तो वो लीगल इंजरी हुआ आपको और आप उसके लिए कोर्ट जाएंगे, बट एक्चुअल डैमेज आपको कुछ नहीं हुआ, ये इसका मीनिंग होता है। तो साइन आप यहाँ ऐड कर लेंगे इंजूरिया साइन डैमनम का मतलब होता है legal injury without actual damage. आप समझ लीजिए इंजूरिया पहले होगा, अगर ऑप्शन में ये आया हुआ है क्वेश्चन इसलिए मैं बता रहा हूँ, इंजूरिया पहले होगा तो लीगल इंजरी पहले आएगा, विदाउट बीच में, एक्चुअल डैमेज बाद में, और डैमनम पहले आया तो डैमेज विदाउट। ये तो एकदम सिंपल है, बट इस कॉन्सेप्ट को समझना होगा आपको, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अगला जो वर्ड है वो है लोकस स्टैंडी, कोर्ट के सामने आपकी स्थिति। इसकी हिंदी मीनिंग समझते हैं, इसकी मीनिंग को। जैसे कि लोकस स्टैंडी तब होता है जैसे दो लोग आपस में मुकदमेबाजी में लड़े हुए हैं, ठीक है, और तीसरा एक व्यक्ति आता है, वो कहता है कि हमें भी इस मुकदमे में इंटरेस्ट है, हम इसने हमारा भी लॉस किया है, तो कोर्ट कहती है लोकस स्टैंडी, मतलब आपकी क्या स्थिति है इस मुकदमे में और इस कोर्ट के सामने, आप अपनी स्थिति को क्लियर करें, स्पष्ट करें, तो इसलिए ये वर्ड यूज होता है लोकस स्टैंडी। लोकस स्टैंडाई भी कहते हैं, standing before the court of law. Okay, तो ये हो गया लोकस स्टैंडी का meaning, standing before the court of law. आपकी क्या स्टैंड है उसको क्लियर करना है कोर्ट ऑफ लॉ के सामने। मैक्सिमम केस में इसे, इसके जो इंटर्न को आप समझ लेंगे तो इसकी मीनिंग आपके दिमाग में क्लियरली सेट हो जाएगी, फिर आप एक बार इसे रिवीजन करेंगे आपका क्लियर हो जाएगा। एक बात और मैं कहना चाहता हूँ, हमारे इस चैनल पर अलग अलग सब्जेक्ट्स के कोर्स चलाए जा रहे हैं। जीएस के सारे सब्जेक्ट्स जैसे ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी के सारे सेक्शन, पॉलिटी के आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, हिस्ट्री के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, सबके प्लेलिस्ट अलग-अलग अवेलेबल हैं। वहाँ आपको सारे सब्जेक्ट्स के बहुत ही महत्वपूर्ण तैयारियाँ कराई जा रही हैं और वहीं चैप्टर्स डाले जा रहे हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड पिछले साल पूछे गए हैं सवाल पिछले सारे वर्षों में, और वो आपके एग्जाम ओरिएंटेड रहेंगे सारे के सारे। मैंने कोई भी एक भी फालतू का चैप्टर नहीं डाला है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, हर चीज़ है। अगर हिंदी आप देना चाहते हैं तो हिंदी है, और इंग्लिश की भी क्लासेस चल रही हैं, word antonym, synonym, one word substitution सब कुछ चल रहा है। तो आपको देखना चाहिए और उसका फ़ायदा लेना चाहिए ताकि वे एक सबसे कम टाइम में और आपका बेटर रिवीजन हो, आपकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा हो। अगला जो वर्ड है रेस इप्सा लोक्यूटर, इसका मतलब क्या होता है? इसका अगर मैंने हिंदी बहुत ढूंढने की कोशिश की बट मुझे ये क्लियर स्पष्ट हुआ इसलिए मैंने यहाँ लिखा है। इसकी आप समझ लीजिए क्या होता है। जैसे कि दो कार आपस में समानांतर चल रही हैं, एक कार ने दूसरे को ठोक दिया, ठीक है, उसको टक्कर मारी, तो दूसरे कार में तो डैमेज हुआ, उसकी बल्ब टूट गई, उसकी मिरर टूट गई, जो भी टूट गई। तो वहाँ पे इसका मीनिंग आप ये लगा सकते हैं रेस इप्सा लोक्यूटर का कि सामान जो है वो खुद बोलता है कि हमारा इंजुरी हुआ है। आप समझ गए ना, इस एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ सकते हैं। सामान खुद बोलता है, जो भी थिंग्स होगा वो खुद बोल रहा है कि हमारा तो खुद ही टूटा हुआ है, मतलब इसमें कोई मुकदमेबाजी का ज़्यादा चांस नहीं है, आप मेरे कंपेंसेशन देंगे। The things speaks for itself.
अगला जो वर्ड होता है मेंस रिया और एक्चुअस रिया, ये दोनों का अंतर समझते हैं। मेंस रिया का मतलब होता है जानबूझ के, विथ इंटेंट, मतलब हमने जानबूझ के आपको दो मुक्का मार दिया तो वो हो गया मेंस रिया। इस केस में क्या ये वर्ड यूज होता है, मेंस रिया। और विथ इंटेंट, हमने जानबूझ के मारा। और, और अगर एक्चुअस रिया होगा तो एक्चुअल में नहीं। इस सेंस में मैंने इसका प्रीवियस वीडियो में एक्चुअस रिया और मेंस रिया दो वीडियो है, उसमें आप मैंने क्लियर किया है, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। मेंस रिया मतलब जानबूझ के, एक्चुअल इंटेंट। पर इंक्यूरियम, अब इसमें देखते हैं ये कोर्ट के द्वारा जनरली बोला जाता है। पर मतलब होता है बाई और इंक्यूरियम मतलब होता है केयरलेसनेस। तो इस चीज़ को समझते हैं, जैसे कि कोर्ट ने बिना सोचे समझे, बिना पढ़े और बहुत गहन शोध विचार के कोई ऑर्डर जारी कर दिया, उस केस में कोर्ट के द्वारा ये वर्ड यूज़ होता है पर इंक्यूरियम। कहाँ यूज़ होता है? कोर्ट के द्वारा, बिना ध्यान के काम। जैसे कि आपने कोई डिसीजन दे दिया, कोर्ट ने कोई वर्डिक्ट दे दिया, तो उसमें फिर वो कहेंगे नहीं इट्स पर इंक्यूरियम। क्यों? क्योंकि ये जो है फिर से वापस लाया जाए, मैं इसको फिर से रिकंसिडर करूंगा, फिर से इसे देखूंगा, जांचूंगा, परखूंगा, सारे पक्षों को सुनूंगा और फिर से अपना डिसीजन दूंगा। तो ये क्योंकि ये बिना ध्यान का हो गया है, बिना बहुत ज़्यादा सोचे विचारे हो गया है, तो इस केस में पर इंक्यूरियम वर्ड यूज होता है। अगला जो वर्ड है वो है ऑट्री ऑफ ऑट्री फोइस कन्विक्ट। ऑट्री फोइस कन्विक्ट का क्या मतलब है, इसको समझते हैं। A defendant's plea stating that he or she has already been tried for and convicted of the same offense. इसको समझते हैं, इस बहुत बड़ा इसका मीनिंग है। अ डिफेंडेंट जो है वो कह रहा है कि ही और she has already been tried, मतलब वो ऑलरेडी उसके लिए दंडित हो चुका है, उससे जो फाइन भरना था या लॉ के अनुसार जो भी उचित था वो पहले से हो चुका है उसका, फॉर द सेम क्राइम, मतलब पहले से ही। जैसे कि आपने यहाँ इस ट्रैफिक सिग्नल को ब्रोक कर दिया, आप आगे जाएंगे और उसने दूसरे वाले ने भी आपको फाइन कर दिया है, जबकि पहले वाले को आप पे कर चुके हैं, तो आप क्या कहेंगे वहाँ पे, ऑट्री, ऑट्री फोइस कन्विक्ट, पहले से ही दंडित हूँ मैं तो फिर दोबारा दंडित करने की क्यों जरूरी, I am the autrefois convict. यहाँ आप समझ गए, इसकी मीनिंग समझिए, कॉन्सेप्ट समझेंगे दोस्तों। इस कहानी और इस चीज़ों को समझने से सबसे ज़्यादा क्लैरिटी आएगी आपके दिमाग में, कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा। अगला जो वर्ड है वॉइड एब इनविनिट इन, इनिशियो, इसको इनिशियो कहेंगे या इंटियो जो कह लें आप, इसका क्या मीनिंग होता है, मैंने एब इनिशियो का मतलब बताया था पिछले वीडियो में, आप जाके देख सकते हैं। इसका मीनिंग होता है फ्रॉम विनिंग, फ्रॉम बिगिनिंग। अब वॉइड लगा देंगे तो वॉइड का मतलब होता है निरस्त, किसी काम का नहीं, किसी लॉ के अधीन बेकार। इस तरीके से इसका मीनिंग क्या होगा, शुरू से ही निरस्त, void from beginning. Null and void use होता है, आप सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स में देखते होंगे। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, हमारे जो करंट अफेयर्स डेली अपलोड होते हैं वो हर तरीके से अप्रूव्ड हैं, और सबसे बड़ी चीज़ है उसमें हर तरीके के हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सब चीज़ों का रिवीजन कराया जाता है, इंटरनेशनल अफेयर्स। तो अगर आप वो देखते हैं, आप एंट्रेंस के लिए आपको पता होगा कि सात से दस करंट अफेयर्स हर साल पूछे गए हैं और लॉ में लगभग पंद्रह तक करंट अफेयर्स पूछे गए हैं दोस्तों। आप इसकी इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं। आप मेरी करंट अफेयर्स और लीगल एप्टीट्यूड दोनों देखते हैं, आपका बहुत ही बेहतरीन तैयारी होगा। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आपके एग्जाम से मैक्सिमम पंद्रह दिन पहले मैं करंट अफेयर्स का pdf लॉन्च करूंगा। बहुत ही नॉमिनल फ़ी रहेगा उसका, बहुत ही नॉमिनल पेमेंट करना होगा आपको, और उस करंट अफेयर्स की के सहारे आप टोटल रिवीजन भी कर सकते हैं। साथ ही साथ मंथली करंट अफेयर्स भी मैं लॉन्च करूंगा जल्दी एक से दो दिन में, तो आप उसको भी देखें ताकि रिवीजन इज़ द की. दोस्तों सिलेक्शन लेना है तो रिवीजन इज़ द की. अगर आपने रिवाइज़ नहीं किया, आपने पचास किताबें पढ़ ली, रिवीजन एक भी नहीं किया, तो आप बेकार हैं, आप पढ़ के निकाल नहीं सकते हैं। मैं जल्दी इस पर एक परफेक्ट वीडियो डालूंगा कैसे एग्जैक्टली, चूँकि मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ तो आपको बताऊंगा कैसे यहाँ एडमिशन ले लें, एडमिशन को सुनिश्चित करें। तो इसके लिए जल्दी एक वीडियो आएगा। वर्ड एब इनिशियो का मतलब होगा शुरू से ही निरस्त। अगला जो वर्ड है एड वोलारेम। एड वोलारेम का मतलब होता है समान अनुपात में, इन प्रोपोर्शन टू। मतलब अगर आपकी आमदनी जो है वो बढ़ी एक लाख रुपए और आपका खर्चा भी बढ़ा पचास हज़ार रुपये, तो उसी के अनुपात में खर्चा भी बढ़ा। तो एड वोलारेम टैक्स के यूज में होता है, टैक्सेशन के सेंस में यूज होता है कि जितनी आपकी इनकम होगी उतनी आपको टैक्स पे करना होगा। एड वोलारेम का क्या मतलब होगा, समान अनुपात में। अगला जो वर्ड है लेक्स लोकी। इस वर्ड को मैंने पिछले भी बताया था। लेक्स लोकी का, लेक्स लोसाई या लेक्स लोकी जो पढ़ें, पढ़ना लेक्स लोसाई ही चाहिए। विशेष स्थान का कानून, लॉ ऑफ द लैंड. जैसे इंडिया के केस में कोई अलग लैंड है लॉ का, और जापान के केस में अलग लॉ है लैंड का वहाँ के, तो आप इसको समझ सकते हैं। लेक्स लोसाई का मतलब होता है लॉ ऑफ द लैंड. अब आते हैं सत्रह नंबर, उबी जूस इबी रिमेडियम, जहाँ राइट होगा वहीं उपचार होगा। इसका मीनिंग समझ, समझते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में। ये बहुत बार बी एच यू एंट्रेंस में पूछा गया है दोस्तों, और इसको तो आप वी वी आई की कैटेगरी में रखें। जो वीडियो को लास्ट तक देखते होंगे उन्हें ही सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलता है, और मैं गारंटी देता हूँ सक्सेस उन्हीं को मिलेगी। जो लोग बीच में छोड़ देते हैं वो तो कंपटीशन ही बीच में छोड़ के भाग गए, तो आप इसको ध्यान रखिए। Where there is a right there is a remedy, जहाँ राइट होगा वहाँ उपचार होगा। जैसे कि फंडामेंटल राइट है तो आर्टिकल थर्टी टू भी है आपके पास, मैं फंडामेंटल राइट पढ़ा चुका हूँ। आर्टिकल थर्टी टू क्या होता है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसमें जो है रिमेडी आपको मिलेगा, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट जिसको कहते हैं, ठीक है। आपको उसको उसके खिलाफ अगर वायलेशन होता है तो वहाँ आपके पास राइट है, आप वहाँ जाके मांग सकते हैं। Where there is right there is remedy. अगला जो वर्ड है एक्चुअस रियस, मैंने बताया था उधर मेंस रिया का क्या मतलब होता है, गिल्टी इंटेंट, इंटेंट। इसका क्या मीनिंग होगा दोस्तों समझते हैं। एक्चुअस रियस मतलब गिल्टी एक्ट, वहाँ क्या था, इंटेंट वाली बात थी, आप ऊपर जाके देख सकते हैं। गिल्टी एक्ट मतलब कोई जो है, मैंने खुद ही ये स्वीकार कर लिया कि ये एक्ट जो है वो गिल्टी है, मैं इसके लिए गिल्ट फील कर रहा हूँ, और ये जो है गिल्टी एक्ट की कैटेगरी में आता है, तो इसके लिए एक्चुअस, एक्चुअली में है, ठीक है, तो आप इसको याद रखेंगे। एक्चुअस, एक्चुअस रियस का मतलब गिल्टी एक्ट। अब आते हैं अगला जो है, इसकी हिंदी मीनिंग मेरे पास मैंने बहुत ढूंढा नहीं मिला, लेकिन मैं इसको आपके दिमाग में सेट कर दूंगा, इसकी गारंटी मैं देता हूं। इन इग्नोरेंसिया फैक्टी एक्सक्यूजाट, इसको पहले देखते हैं। Ignorance of the facts can be excused, इसकी मीनिंग समझते हैं पहले। Ignorance of the facts can be excuse, ignorantia facti excusat. मान लीजिए आप कहीं जा रहे हैं और वहाँ पे किसी बॉर्डर इलाके पे आपकी बैग की चेकिंग होती है। बैग की चेकिंग में आपके जो है सपोज दैट ड्रग्स मिल जाता है, लेकिन आपको उसके बारे में पता नहीं था, तो आपकी जो केस फाइल होगी उसमें आप मेंशन करेंगे इग्नोरेंसिया फैक्टी एक्सक्यूजाट। ये जो है फैक्ट मुझे पता ही नहीं था कि हमारे में वो है ड्रग्स है, तो इस केस में इग्नोरेंसिया फैक्टी एक्सक्यूजाट होगा। अलग अगला जो है वो भी देखते हैं, उसको भी समझते हैं क्या है, फिर दोनों में डिफरेंस करेंगे। इग्नोरेंसिया जूरिस नॉन एक्सक्यूजाट, जूरिस का मतलब होता है लॉ, इग्नोरेंसिया का इग्नोरेंस, नॉन का मतलब समझ ही ना, एक्सेप्शन होता है, एक्सक्यूजाट मतलब वही excuse. Ignorance of the law can not be excused. अब इस चीज़ को समझते हैं, हिंदी मीनिंग तो आप खुद से भी लिख सकते हैं इसके थ्रू, जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ। इसकी हिंदी मीनिंग की बात करें तो जो है किसी कानून का अनदेखा जो है वो क्षम्य नहीं है। आप लिख लें, कानून का अनदेखा क्षम्य नहीं है, कानून का अनदेखा क्षम्य नहीं है। आई होप आपने देखा होगा तो लिख लिया होगा पूरा। इग्नोरेंसिया जूरिस नॉन एक्सक्यूजाट, ये जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये दोनों में डिफरेंस अब समझते हैं। अगर आप कार से जा रहे हैं किसी हाईवे पे, उस हाईवे की टॉप स्पीड है 120 किलोमीटर पर आवर, बट आपने अपनी गाड़ी को 200 के रफ्तार में वहाँ उड़ा रहे हैं, आप BMW की गाड़ी से जा रहे हैं आप, और मैक्सिमम जो बड़े-बड़े वकील होते हैं उनके पास तो अक्सर होती है। तो आपने ये बात जाना था कि यहाँ जो है 200 की रफ्तार में कार चलाना ऑफेंस है और पेनल्टी हो सकती है, फिर भी आपने चलाया, तो इस केस में क्या वहाँ केस बनेगा, इग्नोरेंसिया जूरिस नॉन एक्सक्यूजाट, मतलब आपका जो है लॉ का इग्नोरेंस ये एक्सक्यूज नहीं होगा। और ऊपर वाले में क्या था, आपको फैक्ट ही नहीं पता था तो वो एक्सक्यूज है, आप क्षम्य हैं उसके लिए, बट यहाँ है नॉन एक्सक्यूज। ये अगर जिसने देखा होगा उसके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। I hope you all are very well and very well read all the things. Thank you so much for watching. और हमारे चैनल पे जो भी प्लेलिस्ट हैं जीएस के उसे ज़रूर विजिट करें ताकि आपकी तैयारी जो है बहुत उम्दा लेवल की हो। और मैं चाहता हूं कि हमारे चैनल से जितने लोग तैयारी करने वाले हैं उन सबका सिलेक्शन हो, तो काइंडली थोड़ी ईमानदारी और डिसिप्लिन बरतें अपने तैयारी में। मैं जल्द ही एक वीडियो लाने वाला हूं जिसमें किस तरीके से आप अपने तैयारी को बहुत ही फोर्सफुल और बहुत ही उम्दा कैटेगरी में लाएंगे, क्योंकि बहुत ही लिमिटेड तीन महीने बचे हैं। इन तीन महीने में जो है आपको आपकी जीत मुझे सुनिश्चित करनी है। Thank you so much. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। थैंक्स।